चाहे हिंदी भाषा में हो या फिर English में हो, प्लीज़ का उपयोग हर जगह होता है। आजकल हिंदी बोलते समय भी प्लीज़ का उपयोग इतना अधिक हो रहा है, शायद अंग्रेजी बोलते समय भी इतना उपयोग प्लीज़ का न होता हो। जैसे हम छोटे-छोटे बातचीत में भी हम लोग प्लीज़ का उपयोग हिंदी में भी करते हैं, जैसे प्लीज़ मेरी सहायता करो, मुझे वहाँ छोड़ दो प्लीज़। इन दोनों वाक्यों को देखेंगे तो पहले वाक्य में मैंने प्लीज़ का उपयोग शुरू में किया है और दूसरे वाक्य में प्लीज़ का उपयोग अंत में किया है। तो अंग्रेजी में भी इसी प्रकार से प्लीज़ का उपयोग भिन्न भिन्न स्थानों पर होता है। किसी वाक्य में प्लीज़ का उपयोग शुरू में होता है, किसी वाक्य में प्लीज़ का उपयोग बीच में होता है और किसी सेंटेंस में प्लीज़ का उपयोग आखिरी में होता है। इस वीडियो सेशन में हम लोग सीखेंगे कि प्लीज़ का उपयोग किन प्रकार के वाक्यों में शुरू में करें, किन प्रकार के वाक्यों में बीच में करें और किस प्रकार के वाक्यों में प्लीज़ का उपयोग आखिरी में करें। इसमें आपके लिए एक बात और जानना जरूरी है कि प्लीज़ का अर्थ हिंदी में कृपया तो होता है, लेकिन हम हिंदी में अगर कृपया शब्द का प्रयोग न करें फिर भी हम सभ्य कहे जाएंगे। इसके लिए हिंदी में ऐसे शब्द हैं जिसका अगर हम लोग हिंदी में प्रयोग करते हैं तब हमको कृपया लगाने की ज़रूरत नहीं होती है। जैसे करेंगे, खाएंगे, आएंगे, जाएंगे, इस प्रकार के वाक्य अगर हिंदी में हम लोग प्रयोग करते हैं तो हमको कृपया का प्रयोग करना नहीं पड़ता। लेकिन अगर अंग्रेजी में हम कृपया का प्रयोग न करें यानी प्लीज़ का उपयोग न करें तो हम असभ्य कहे जाएंगे। अगर हमको किसी को सहायता मांगनी है और हम लोग केवल हेल्प मी कहते हैं या प्लीज़ नहीं लगाते हैं तो इस स्थिति में हम लोग असभ्य कहे जाएंगे। लेकिन हिंदी में अगर इसी को हम कहेंगे कि मदद करेंगे तो हम असभ्य नहीं कहे जाएंगे, लेकिन अंग्रेजी में हम लोग केवल हेल्प मी बोलेंगे तो हम असभ्य कहे जाएंगे। तो चलिए सीखते हैं किस प्रकार के सेंटेंस में हम लोग प्लीज़ को शुरू में लगाएंगे, किस प्रकार के सेंटेंस में हम लोग प्लीज़ को बीच में लगाएंगे और किस प्रकार के सेंटेंस में हम लोग प्लीज़ को आखिरी में लगाएंगे। तो चलिए सीखना शुरू करते हैं। सबसे पहले देखते हैं रूल नंबर पहला। रिक्वेस्ट वाले जो सेंटेंस हैं, रिक्वेस्ट वाले जो वाक्य हैं, उसमें प्लीज़ का उपयोग हमको अंत में करना चाहिए। जैसे उदाहरण देखते हैं, कृपया यहाँ आइए, कम here please. इस वाक्य में मैंने प्लीज़ का उपयोग अंत में किया है, लेकिन बोलचाल में सामान्यतः प्लीज़ कम here भी बोला जा सकता है, ये बोलते हैं, लेकिन इस प्रकार से इसका अनुवाद नहीं करना चाहिए। बल्कि हम अगर किसी को रिक्वेस्ट कर रहे हैं तो उस स्थिति में कम here please कहना ज़्यादा उचित होगा। अगला एग्जाम्पल है, कृपया मेरी मदद कीजिए, हेल्प मी प्लीज़। इसमें भी मैंने प्लीज़ को आखिरी में लगाया, न कि शुरू में। क्यों आखिरी में लगाया? क्योंकि हमने इसमें किसी को रिक्वेस्ट किया है मदद करने के लिए, इसलिए इसमें हमने प्लीज़ को आखिरी में लगाया है। तो जो भी रिक्वेस्ट वाले सेंटेंस है उसमें प्लीज़ को आखिरी में लगाना है। इसी प्रकार के और सेंटेंसेस देखते हैं। जैसे हमको कहना है मुझे जाने दीजिए, या कह सकते हैं कृपया मुझे जाने दीजिए। इसका English में अनुवाद होगा let me go please.
कृपया एक मिनट के लिए मुझे अपना पेन दे दीजिए। इसको हम लोग अंग्रेजी में कहेंगे let me have your pen for a minute please. Please के यूज का रूल नंबर टू है, अगर हम किसी को कुछ करने के लिए कहते हैं तो उस स्थिति में हम प्लीज़ को शुरू में लगाएंगे। इस स्थिति में हमको शुरू में ही प्लीज़ का उपयोग करना चाहिए। जैसे उदाहरण देखते हैं, दरवाज़ा बंद कर दीजिए, या कह सकते हैं कृपया दरवाज़ा बंद कर दीजिए, प्लीज़ क्लोज द डोर। कृपया मेरे लिए एक कप चाय लाइए, please bring me a cup of tea. कृपया इस सीट को खाली कर दीजिए, प्लीज़ वैकेट दिस सीट। कृपया एक पंक्ति में खड़े हो जाइए, please stand in a queue. In sentences में मैं प्लीज़ का उपयोग सेंटेंस के शुरू में किया है, क्योंकि किसी को जब हम कुछ करने के लिए कहते हैं या फिर किसी को कोई आदेश देते हैं, कोई आज्ञा देते हैं, तो इस स्थिति में हमको प्लीज़ का उपयोग शुरू में करना चाहिए। अब प्लीज़ के यूज के तीसरे तरीके को जानते हैं। अगर हमारा रिक्वेस्ट इंट्रोगेटिव सेंटेंस में हो, यानी प्रश्न सूचक वाक्य हो हमारा कोई रिक्वेस्ट, तो उस स्थिति में हम लोग प्लीज़ का उपयोग सेंटेंस के बीच में करेंगे। जैसे उदाहरण देखते हैं, क्या आप दरवाज़ा बंद कर देंगे? इसको दूसरे तरीके से भी बोल सकते हैं, क्या आप कृपा करके दरवाज़ा बंद कर देंगे। यहाँ पर आपको ये समझना है कि कृपा करके या फिर कृपया हम हिंदी में बोलें या फिर ना बोलें, उनसे उतना ज़्यादा फर्क नहीं पड़ता, लेकिन इसको हमको इंग्लिश में बोलना अनिवार्य होता है। तो चलिए इसका अनुवाद करते हैं। क्या आप दरवाज़ा बंद कर देंगे? Will you please close the door. अब अगला एग्जाम्पल है, क्या आप मेरी सीट खाली कर देंगे? Will you please vacate my seat. क्या आप मुझे अकेला छोड़ देंगे? Will you please have me alone. In sentences को आप अगर देखेंगे तो प्लीज़ को मैंने बीच में उपयोग किया है। क्यों? क्योंकि ये इंट्रोगेटिव सेंटेंस है और इसमें हमने रिक्वेस्ट किया है। जब हम कोई रिक्वेस्ट इंट्रोगेटिव सेंटेंस में करते हैं तो उस स्थिति में हमको प्लीज़ को बीच में लगाना चाहिए, ये उचित है। अब प्लीज़ के यूज का सबसे अंतिम रूल देखते हैं। यदि किसी रिक्वेस्ट, प्रपोजल, सजेशन या इंक्वायरी का हमको नम्रतापूर्वक जवाब देना हो तो उस स्थिति में अगर हम सकारात्मक जवाब देना चाहते हैं तो क्या कहेंगे और नकारात्मक जवाब देना चाहते हैं तो क्या कहेंगे। अगर कहीं इस प्रकार के सेंटेंसेस आते हैं तो आपको सकारात्मक अगर जवाब देना है तो उस स्थिति में आपको यस प्लीज़ कहना है और अगर नकारात्मक जवाब देना है तो नो थैंक्स आप बोल सकते हो। इस प्रकार के सेंटेंस में सकारात्मक वाक्य में कभी भी प्लीज़ एस नहीं कहेंगे या फिर थैंक यू नो कभी नहीं कहेंगे। चलिए इसका कुछ एग्जाम्पल्स देखते हैं। जैसे कोई हमको रिक्वेस्ट करता है, क्या आप चाय लेंगे? Will you please have a cup of tea.
इस स्थिति में अगर हमको चाय पीना है तो हम कहेंगे यस प्लीज़, और अगर हमको चाय नहीं पीना है तो उस स्थिति में हम कहेंगे नो थैंक्स। अब एक उदाहरण और देखते हैं। आप मेरे साथ ठहरेंगे? Will you please stay with me? अगर इसका उत्तर हमको सकारात्मक में देना है, यदि हमको वहाँ ठहरना है तो हम कहेंगे यस प्लीज़, और अगर हमको वहाँ नहीं ठहरना है तो हम कह देंगे नो थैंक्स। ये थे प्लीज़ यूज करने के तरीके। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग नेक्स्ट किसी टॉपिक पर चर्चा करेंगे। Thank you for watching.